देखो, जब भी हमने प्रोफेशनल लैपटॉप बाय करना होता है तो उसकी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है लैपटॉप का प्रोसेसर, रैम एंड स्टोरेज, क्योंकि इन्हीं तीनों चीज़ों के ऊपर ना अपनी परफॉर्मेंस डिपेंड करती है। बट जब भी हमने गेमिंग लैपटॉप बाय करना है तो उसके अंदर एक और चीज़ ऐड हो जाती है एडिशनल, जो कि है ग्राफिक कार्ड। मैं ऐसा कह सकता हूँ कि जितना इंपॉर्टेंट प्रोसेसर है लैपटॉप के अंदर, उतना ही इंपॉर्टेंट आपका ग्राफिक कार्ड रहेगा गेमिंग लैपटॉप के अंदर। दोनों चीज़ें बहुत ही ज़्यादा मैटर करती हैं। एंड अभी जो रिसेंटली सेल हुई है ना, उससे एक बहुत ही बढ़िया चीज़ होगी, अपना फायदा हो गया उससे। इसके दौरान ना नए लैपटॉप लॉन्च हो चुकी हैं, तो जो लैपटॉप हमें साठ हज़ार के बजट के अंदर मिलते थे ना, अब उनका प्राइस पचास हज़ार रुपये हो चुका है एंड ये सेल के बाद भी है। तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको पांच सबसे बढ़िया गेमिंग लैपटॉप बताऊंगा जो कि आपको अंडर फिफ्टी थाउजेंड के बजट के अंदर मिल जाते हैं, जो कि ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के अकॉर्डिंग the best options रहेंगे। एंड जो मेरी वीडियो का सबसे कम प्राइस वाला लैपटॉप है ना, वो आपको सिर्फ फोर्टी टू थाउजेंड के अंदर मिल जाएगा। इन सभी लैपटॉप्स के ऊपर आप जी टी ए फाइव खेल सकते हो, Valorant, N F S, God of War, R D R and Far Cry, और जितनी भी आपके ट्रिपल ए टाइटल वाली गेम्स है ना, वो सारी चल जाती हैं। और गेमिंग के साथ ही आप इन सभी लैपटॉप्स के ऊपर अगर आपने एडिटिंग करनी है तो ये सारे काम भी आप इजीली कर सकते हो, यानी कि हैवी काम भी आपके ये सारे लैपटॉप इजीली हैंडल कर लेते हैं। सबसे पहला लैपटॉप है लेनोवो का IdeaPad gaming three laptop. And सबसे बढ़िया चीज है कि इस लैपटॉप के अंदर हमें मिलिट्री ग्रेड ड्यूरेबिलिटी दे रखी है। इसका मतलब ये होता है कि लैपटॉप की जो बिल्ड क्वालिटी है ना, that is certified by its company. Brand ने अपने लैपटॉप की बिल्ड क्वालिटी को बढ़िया बनाने के लिए उसके ऊपर बहुत ही ज्यादा टेस्टिंग करने के बाद उसको सर्टिफाई कर दिया है। उसके बाद प्राइवेसी प्रोटेक्शन मिल जाती है ई कैमरा शटर के साथ ही, full size four zone white backlit keyboard दिया गया लैपटॉप में। एंड इसका जो करंट प्राइस चल रहा है that is around forty five thousand rupees. थोड़ा सा भी डिस्काउंट अगर आप इसके ऊपर अप्लाई करते हो ना, तो ये लैपटॉप इजीली आपको फोर्टी टू थाउजेंड के आसपास मिल जाएगा। आई फाइव का प्रोसेसर है, ग्यारह तीन सौ एच, एच सीरीज का प्रोसेसर है, गेमिंग सीरीज का प्रोसेसर है। सारे स्कोर्स आपके सामने है। आप वीडियो पॉज करो, इसके स्कोर्स को चेक कर लो। थ्री डी मार्क हो गया, पी सी मार्क हो गया, Geekbench five and R twenty three. उसके बाद रैम एंड स्टोरेज को चेक करें तो लैपटॉप के अंदर हमें एट जी बी की रैम मिल जाती है जो कि एक्सपेंडेबल है सोलह जी बी तक। साथ में पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी मिल जाती है which is also expandable. पंद्रह पॉइंट छह इंच की full H D I P S anti glare display, one twenty hertz का रिफ्रेश रेट दिया गया, टू फिफ्टी निट्स की brightness and forty five percent N T S C. Nvidia GeForce G T X sixteen fifty graphic card मिल जाएगा लैपटॉप में। CUDA core one thousand twenty four S के चार जी बी का डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड दिया गया है। एंड इसकी जितनी भी गेमिंग आउटपुट है ना, वो सारी आपके सामने है। आप वीडियो पॉज करो, इसके स्कोर्स को चेक कर लो। मैं ऐसा तो नहीं कह सकता कि बहुत ही अमेजिंग स्कोर्स आपको मिल रहे हैं इस ग्राफिक कार्ड के थ्रू, बट ऐसा है कि पैंतालीस हज़ार के अकॉर्डिंग अच्छे स्कोर्स हमें इसके ऊपर मिल जाते हैं। M S Office twenty twenty one trial version पे मिलेगा। बैटरी बैकअप तीन से साढ़े चार घंटे तक का है। दो यू एस बी टाइप है, एक U S B type C, H D M I and साथ में three point five M M jack दिया गया है। एंड ये लैपटॉप रैपिड फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है। फिफ्टी परसेंट बैटरी सिर्फ तीस मिनट के अंदर चार्ज हो जाती है। ओवरऑल काफी अच्छा लैपटॉप है, आप इसे जरूर कंसिडर करो। अगला लैपटॉप भी लेनोवो का ये IdeaPad gaming three laptop, but इसकी स्पेसिफिकेशन के अंदर हमें काफी डिफरेंस देखने को मिल जाता है। एंड वही इसके प्राइस के अंदर भी डिफरेंस है। फिर forty eight thousand rupees laptop का नॉर्मल सेलिंग प्राइस है। मिलिट्री ग्रेड ड्यूरेबिलिटी वाला लैपटॉप है ये भी। एंड इसके अंदर हमें राइजन प्रोसेसर दिया गया, Ryzen five fifty five hundred H, छह कोर बारह थ्रेड्स वाला, एट जीबी की रैम है, एक्सपेंडेबल है सोलह जीबी तक, पाँच सौ बारह जीबी की S S D which is also expandable. Fifteen point six inches की full H D I P S anti glare display मिल जाती है लैपटॉप में। वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया, तीन सौ निट्स की brightness and forty five percent N T S C. अब देखो, इसी सेम लैपटॉप का एक दूसरा मॉडल मिलता है जो कि हमें दो हज़ार रुपये सस्ता मिल जाएगा। उसके अंदर हमें सिक्सटी हर्ट्ज की डिस्प्ले दे रखी है।
बट मेरे अकॉर्डिंग तो अगर आप गेमिंग लैपटॉप बाय कर रहे हो ना, वन ट्वेंटी हर्ट्ज तो मिनिमम होनी चाहिए उसके अंदर। Nvidia GeForce R T X twenty fifty graphic card मिल जाता है चार जी बी का, फोर्टी फाइव what hours की बैटरी के साथ ही रैपिड फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट मिल जाती है लैपटॉप में। फिफ्टी परसेंट बैटरी सिर्फ तीस मिनट के अंदर चार्ज हो जाती है। सारी पोर्ट्स लैपटॉप के अंदर मिल जाती हैं। ईथरनेट पोर्ट होगी, H D M I two point हो गया, three point five M M jack, U S B C three point two gen one data transfer के लिए, दो U S B type A three point two gen one, privacy protection with e camera shutter, backlit keyboard, Xbox का गेमिंग पास दिया गया तीन महीने की सब्सक्रिप्शन के साथ में। इसका सीधा सा मतलब है कि जो भी आपको गेमिंग लैपटॉप के अंदर ना सबसे मैक्सिमम ऑप्शंस मिल सकते हैं वो सारे आपको इस लैपटॉप के अंदर दे रखे हैं। अगला लैपटॉप है एसर का Aspire five laptop, one of the highest selling laptop of this budget. इसका current price fifty three thousand rupees है। इजीली पचास हजार के आसपास ये लैपटॉप आपको मिल जाएगा। टॉप लिड मेटल की है, बॉटम प्लास्टिक की बॉडी है। आई फाइव का ट्वेल्व फोर्टी पी प्रोसेसर दिया गया, बारह कोर सोलह थ्रेड्स वाला। प्रोसेसर के बेंचमार्क स्कोर्स आपके सामने, नो डाउट के प्रोसेसर इसका काफी बढ़िया है। सोलह जीबी की रैम मिल जाती है लैपटॉप में, बत्तीस जीबी तक एक्सपेंडेबल है, पाँच सौ बारह जीबी की S S D which is also expandable, fifteen point six inches की full H D I P S display, two fifty nits की brightness and forty five percent N T S C, sixty hertz का रिफ्रेश रेट दिया गया है। देखो इसकी जो डिस्प्ले है ना वो सिक्सटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाली है, तो इसे मैं प्योरली गेमिंग लैपटॉप तो नहीं बोल सकता, लेकिन इस लैपटॉप के जो बाकी सारे स्पेसिफिकेशन है ना, अगर हम सिर्फ और सिर्फ रिफ्रेश रेट को साइड पे कर दें तो वो एक्चुअल में काफी बढ़िया मिल जाते हैं। प्रोसेसर अच्छा दिया गया, सोलह जीबी की रैम मिल रही है, पाँच सौ बारह जीबी की एस एस डी एंड दोनों चीजें एक्सपेंडेबल हैं। एंड उसके बाद graphic card Nvidia R T X twenty fifty graphic card दिया गया है, thirty five watts T G P वाला। गेमिंग स्कोर्स आप चेक कर लो, काफी अच्छे गेमिंग स्कोर्स हमें इसके अंदर मिल जाते हैं। तो ये लैपटॉप आपके लिए ऑब्वियसली रिकमेंडेड है। एम एस ऑफिस एक हफ्ते के ट्रायल वर्जन पे मिलेगा। फिफ्टी what hours की बैटरी के साथ ही नाइंटी what का अडेप्टर दिया गया, तीन से चार घंटे तक का बैटरी बैकअप है। बैकलिट कीबोर्ड, फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। पोर्ट्स की बात करें तो एक H D M I three point five M M combo मिल जाता है, दो थंडरबोल्ट फोर पोर्ट है, दो यू एस बी टाइप ए, ये सारी हमें इसके अंदर पोर्ट्स मिल जाती हैं। अच्छा लैपटॉप है, आप इसे जरूर कंसिडर करो। Next is M S I G F sixty three laptop. इस बजट के अंदर मिलने वाला सबसे बढ़िया ग्राफिक कार्ड आपको इसके अंदर मिल जाता है। Fifty two thousand rupees laptop का करंट प्राइस है, बट कभी कभी ये लैपटॉप फिफ्टी फोर थाउजेंड के अंदर भी सेल होता है। आई फाइव का इलेवन जनरेशन प्रोसेसर है, इलेवन टू सिक्सटी एच, छह कोर बारह थ्रेड्स वाला, एट जीबी की रैम, सिक्सटी फोर जीबी तक एक्सपेंडेबल है, D D R four RAM है, थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज वाली, पाँच सौ बारह जीबी की S S D which is also expandable, fifteen point seven inches की डिस्प्ले के साथ ही वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है, full H D I P S level display है। Nvidia GeForce R T X thirty fifty graphic card दिया गया चार जीबी का, टी जी बी सत्तर वॉट्स है इसकी, fifty two point four watt hours की बैटरी के साथ ही छह घंटे तक का बैटरी बैकअप मिल जाएगा लैपटॉप में। तीन यूएसबी टाइप ए, एक U S B type C, H D M I dual three point five M M jack, backlit keyboard and इसके अंदर हमें दो साल की वारंटी मिल जाती है, जो कि हमें दूसरे किसी भी लैपटॉप के अंदर नहीं मिलती। बढ़िया लैपटॉप है, गो फॉर it. And जो मेरे अकॉर्डिंग इस बजट का सबसे बेहतरीन लैपटॉप रहेगा आपके लिए वो है Asus का टफ एफ फिफ्टीन लैपटॉप। ये लैपटॉप इस बजट का हैंड्स डाउन सबसे ज्यादा बिकने वाला लैपटॉप है। देखो इसका पहले प्राइस था sixty two thousand rupees, but आज की डेट में इसका प्राइस चल रहा है fifty four thousand rupees and totally worth it laptop है। हमें थोड़ा सा बजट पुश करना पड़ेगा, लेकिन बढ़िया लैपटॉप हम बाय कर लेंगे।
मिलिट्री ग्रेड ड्यूरेबिलिटी के साथ ही आई फाइव का प्रोसेसर है, ग्यारह चार सौ एच, छह कोर बारह थ्रेड्स वाला। अब इसके अंदर हमें सोलह जीबी की रैम मिल रही है, एक्सपेंडेबल है बत्तीस जीबी तक, पाँच सौ बारह जीबी की S S D which is also expandable. Fifteen point six inches की full H D I P S level anti glare display, one forty four hertz का रिफ्रेश रेट दिया गया अडेप्टिव सिंक के साथ, टू फिफ्टी निट्स की ब्राइटनेस के साथ में। ग्राफिक कार्ड दिया गया R T X twenty fifty, T G B सत्तर वॉट्स है विद डायनेमिक बूस्ट, चार जीबी का ग्राफिक कार्ड है एंड सारे गेमिंग स्कोर्स आपके सामने है। एकदम ही नेक्स्ट लेवल गेमिंग परफॉर्मेंस हमें इसके अंदर मिल जाती है। फोर्टी एट what hours की बैटरी के साथ ही डेढ़ सौ वॉट का अडेप्टर दिया गया लैपटॉप में। Single zone R G B backlit keyboard मिल जाएगा लैपटॉप में। H D M I two point O, three point five M M jack, Thunderbolt four port मिल जाती है, तीन U S B three point two gen one type A, ये सारी हमें इसके अंदर पोर्ट्स मिल जाती हैं। देखो अगर आपको लैपटॉप के बारे में कुछ भी नहीं पता ना कि पचास हज़ार के लैपटॉप के अंदर मुझे कौन सी चीज़ को बाय करना चाहिए, कौन सी चीज़ को ध्यान देना चाहिए एंड कौन सी चीज़ मैं अवॉइड करके चेक कर सकता हूँ एंड किसे मैं अवॉइड करके लैपटॉप बाय कर सकता हूँ, अगर आपने इन सभी चीज़ों के अंदर नहीं फंसना ना, फिर आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है Asus TUF F fifteen laptop. इस बजट का सबसे बेस्ट ऑप्शन मैं इसे कह सकता हूँ, hands down, go for it. Best buy link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। देखो सभी के सभी लैपटॉप जो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बताए हैं ना, वो एक्चुअली सबसे बेस्ट ऑप्शन है इस बजट के। आपको इनमें से जो भी लैपटॉप अच्छा लगता है ना, आप उसे बिल्कुल बिंदास होकर बाय कर सकते हो। एंड अगर आपकी कोई भी क्वेरी रह गई है तो प्लीज उसे आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दें। That's all for this video guys, thank you for watching the video, peace out.